Hello friends, Manoj Kumar ji के जीएस स्टडी केंद्र के यूट्यूब चैनल फिर से आप लोगों का स्वागत है। हम देखेंगे घटना चक्र। घटना चक्र है बिहार एस एसएससी के घटना चक्र है। इस घटना चक्र का पूरे इतिहास को अभी देखते हैं। प्राचीन इतिहास, प्राचीन इतिहास के बारे में देखेंगे। प्राचीन इतिहास इसमें है प्रागैतिहासिक काल और हड़प्पा सभ्यता ऑनलाइन परीक्षा 2016-18 के बीच का पूरा दिया हुआ है। इसमें पहला क्वेश्चन है, इसमें भीमबेटका के रॉक शेल्टर्स किसकी तलहटी में स्थित है? तो विंध्य रेंज की। भीमबेटका के रॉक शेल्टर्स किसकी तलहटी में स्थित है? तो विंध्य रेंज की। मध्य प्रदेश में भीमबेटका की गुफाएं पूर्व ऐतिहासिक काल चित्रों तथा भित्ति चित्रों का बेहतरीन उदाहरण है। भीमबेटका गुफा शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है। भीमबेटका गुफा गुफा शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है। किस हड़प्पाकालीन स्थल के भवन निर्माण के लिए कच्ची ईंट का प्रयोग बहुतायत से किया गया था? तो कालीबंगा। किस हड़प्पाकालीन स्थल के भवन निर्माण के लिए कच्ची ईंटों का प्रयोग बहुतायत से किया गया था? तो कालीबंगा होगा। किस नवपाषाणिक स्थल से गर्त निवास के प्रमाण मिले? गर्त निवास, गर्त निवास कहाँ से मिला है? तो बुर्ज होम से, बुर्ज होम से गर्त निवास मिला है। इसके बाद पुरातात्विक अवशेष के रूप में काले रंग की चूड़ियाँ, अग्नि कुंड, हल से जुते हुए खेत, युगल समाधान में से कौन से तत्व कालीबंगा से नहीं प्राप्त हुए हैं? तो युगल समाधान, युगल समाधान कालीबंगा से प्राप्त नहीं हुआ है। बाकी, बाकी क्या क्या? काले रंग की चूड़ियाँ, अग्नि कुंड, हल से जुते हुए खेत, ये सब कहाँ से मिला है? यहाँ से कालीबंगा से मिला है। लोथल, दैमाबाद, सुरकोटदा, धौलावीरा में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल गुजरात में स्थित नहीं था? तो दैमाबाद, दैमाबाद गुजरात में स्थित नहीं है। इसके बाद है लंघनाज, गणेश्वर, बागोर, आदमगढ़ में से कौन सा स्थल मध्य पाषाणकालीन नहीं है? तो गणेश्वर मध्य पाषाणकालीन नहीं है। सिंधु घाटी सिंधु घाटी सभ्यता कौन सा प्राचीन शहर अपने बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध था? तो लोथल, लोथल अपने बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध था। लोथल नगर किस नदी के उपनदी के किनारे पर बसा है? तो साबरमती। लोथल नगर किस नदी के उपनदी के किनारे बसा हुआ है? तो साबरमती। इसके बाद है, इसके बाद है हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो लोहा की प्राप्ति नहीं हुई थी। सिंधु घाटी सभ्यता कौन सा एक स्थान रावी नदी के किनारे पर स्थित था? तो हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित था। इसके बाद है सिंधु घाटी की लिपि कौन थी? तो अभी भी पठित नहीं है, कौन अभी नहीं पढ़ा गया है। लघु पाषाण काल होते हैं का पत्थर के औजार। लघु पाषाण काल क्या होते हैं? तो पत्थर के औजार होते हैं। लघु पाषाण काल पत्थर के औजार होते हैं।
लघु पाषाण काल पत्थर के औजार होते हैं। इसके बाद है हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ किस नदी किनारे स्थित है? तो सतलज। रोपड़ किस नदी किनारे स्थित है? सतलज नदी किनारे स्थित है। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो तथा लोथल में सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल भारत में स्थित है? तो लोथल, लोथल जो है भारत में स्थित है। कौन सी एक विशेषता सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख शहरों की एक समान विशेषता नहीं थी? सिंचाई की नहरें। हड़प्पा सभ्यता के लोग थे क्या शहरी थे? हड़प्पा सभ्यता के लोग क्या शहरी थे? सिंधु घाटी सभ्यता में धौलावीरा स्थल भारत के किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात के कच्छ, कच्छ का रण में है धौलावीरा है। सिंधु घाटी सभ्यता के स्थानों जैसे धौलावीरा हो गया, मोहनजोदड़ो हो गया, चंद्रहोदरो हो गया, हड़प्पा हो गया, इनमें से सिंध का मरुस्थल के रूप में जाना जाता है। सिंध के मरुस्थल के रूप में किसे जाना जाता है? तो मोहनजोदड़ो को सिंध के मरुस्थल के रूप में जाना जाता है। इसके बाद है सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा एक स्थल लूनी नदी के किनारे पर स्थित था? तो धौलावीरा, धौलावीरा लूनी नदी के किनारे स्थित था। युगल समाधान, फारस की मुहरें, बंदरगाह एवं उत्तम उत्तम किस्म के जौ में से कौन सा तत्व पुरातात्विक अवशेष के रूप में लोथल से नहीं पाया गया है? तो उत्तम किस्म के जौ लोथल से नहीं प्राप्त किया गया है। बाकी युगल समाधान, फारस की मुहरें, बंदरगाह ये लोथल से प्राप्त हुआ है। चिरांद मेहरगढ़, चिरांद मेहरगढ़, बुर्जहोम तथा दैमाबाद में से कौन सा स्थल नवपाषाण युग का प्राचीनतम प्रमाण प्रस्तुत करता है? तो मेहरगढ़ जो है, मेहरगढ़ नवपाषाण युग का प्राचीनतम प्रमाण प्रस्तुत करता है। सुमेलित करना है। मोहनजोदड़ो में क्या था? मोहनजोदड़ो में ग्रेट बाथ मतलब बड़ा स्नानागार जो है, विशाल स्नानागार मिला है। ग्रेट बाथ मतलब विशाल स्नानागार मिला है। हड़प्पा में, हड़प्पा से क्या मिला है? स्टैचू प्रिस्ट मिला है। कालीबंगा से हल के चिन्ह मिला है और लोथल से पतन मतलब आ, पतन का पनिया जहाज का पतन जो होता है सो मिला है। इसके बाद मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा इमारत कौन सा है? तो ग्रेट ग्रेनरी। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा इमारत कौन सी? ग्रेट ग्रेनरी मतलब अनागार, अन्न रखने का जो भंडार था वही ग्रेट ग्रेनरी है। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? पशुपति की पूजा करते थे। सिंधु घाटी की सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? पशुपति की पूजा करते थे। पूरा पूरा लेख शास्त्र है किसका अध्ययन है? शिलालेख के अध्ययन को पूरा लेख शास्त्र कहा जाता है। पूरा लेख शास्त्र किसका अध्ययन है? तो शिलालेख शास्त्र अध्ययन को पूरा लेख शास्त्र कहा जाता है। इसके बाद ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की किस शाखा के विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आता है? तो म्यूजियोलॉजी, म्यूजियोलॉजी, म्यूजियो म्यूजियोलॉजी के अंतर्गत आता है। इसके बाद है इसके बाद देख रहे हैं हाँ इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो इतिहास के आरंभिक काल को कहा जाता है पूरा पाषाण काल कहा जाता है। इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो पूरा पाषाण काल कहा जाता है। पूरा पाषाण काल कहा जाता है। यहाँ से देख लेते हैं, पूरा पाषाण काल कहा जाता है। इसके बाद है आ, इसमें है जिस काल का कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिलता उसे प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत पाषाणकालीन सभ्यता आती है। उपकरणों के भिन्नता के आधार पर संपूर्ण पाषाण युगीन संस्कृति को तीन मुख्य चरणों में विभाजित किया गया है। यह है पूरा पाषाण काल है, मध्य पाषाण काल है और नव पाषाण काल है। भीम बेटका गुफा किस राज्य में है? तो भीम बेटका गुफा मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध भीम बेटका की गुफा भोपाल से 45 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। यह प्रागैतिहासिक कला का प्रहरी होने के साथ ही भारतीय स्थापत्य कला का अनुपम खजाना है। किस काल या युग में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए? तो पूरा पाषाण काल में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए। इसके बाद है उपकरणों की भिन्नता के आधार पर, उपकरणों की भिन्नता के आधार पर पूरा पाषाण कालों में विभाजित, पूरा पाषाण काल को तीन भाग कालों में विभाजित किया गया है। पूर्व पूर्व पूरा पाषाण काल, कूट उच्चारण, हस्त कुठार, खंडक बिदारणी। मध्य पूरा पाषाण काल, इस समय फलक उपकरण तथा उच्च पूरा पाषाण काल, दक्षिणी तथा खुरचनी उपकरण इस समय मिला है। इस, इसके बाद है सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियाँ थी, क्या थी? चौड़ी और सीधी थी। सिंधु घाटी सभ्यता की शहरों की गलियाँ कैसे थी? चौड़ी और सीधी थी। सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियाँ चौड़ी और सीधी होती थी। यहीं की सड़कें पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण की ओर जाती हुई एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। क्या समकोण समकोण पर काटती थी। निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है? तो सिंधु घाटी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता नगर नियोजन के माना जाता है। यहाँ नगर और कस्बे एक निश्चित योजना के अनुसार बसाए जाते थे। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता के दो प्रमुख नगर थे। हड़प्पा नामक पुरास्थल सर्वप्रथम ज्ञात होने के कारण इसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से ही जानता है, क्योंकि सबसे पहले हड़प्पा नामक पुरास्थल ही ज्ञात हुआ था। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? तो हड़प्पा रावी नदी किनारे, जबकि मोहनजोदड़ो सिंधु नदी किनारे अवस्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान सिंधु नदी घाटी किनारे पर स्थित था? तो मोहनजोदड़ो सिंधु नदी घाटी के किनारे स्थित था। इसके बाद है सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? तो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अज्ञात है क्योंकि उस समय पढ़ा नहीं गया है। सिंधु लिपि में लगभग चौंसठ मूल चिन्ह 250 से 400 तक अक्षर हैं, जो सेलखड़ी की आयताकार मुहरे, तांबे की गुटिकाओं आदि पर मिलते हैं। यह लिपि चित्रात्मक थी। यह लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। यानी सिंधु घाटी की सब, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि को अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या था? तो मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम मृतकों का टीला था। मोहनजोदड़ो जिसकी सिंधी भाषा में अर्थ मृतकों का टीला होता है। इसकी खोज सर्वप्रथम वर्ष उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने की तथा इसके पुरातात्विक महत्व को और ध्यान आकर्षित किया। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन है? तो धान्यागार, जो अनगार है, धान्यागार है, वही सबसे बड़ा भवन है। मोहनजोदड़ो का धान्यागार जो है पैंतालीस दशमलव सात दो मीटर लंबा तथा बाईस दशमलव आठ छः मीटर चौड़ा था, जो कि वहाँ का सबसे बड़ा भवन था। मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार की उत्तर से दक्षिण की ओर लंबाई ग्यारह दशमलव आठ आठ मीटर तथा पूरब से पश्चिम की ओर लंबाई सात दशमलव जीरो एक मीटर थी। विशाल स्नानागार यानी ग्रेट बाथ कहाँ मिला है? तो मोहनजोदड़ो में। ग्रेट बाथ कहाँ मिला है? तो मोहनजोदड़ो में मिला है। सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से में से किसकी मूर्ति थी? तो नृत्य करती हुई बालिका की, नृत्य करती हुई बालिका की मूर्ति थी। नृत्य करती हुई बालिका की मूर्ति थी, मूर्ति थी। इसके बाद है सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना नृत्य करती हुई बालिका की मूर्ति है जो कांस्य से निर्मित है। यह मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। इसके बाद है, इसके बाद है देवी, देवी माता की पूजा, देवी माता की पूजा संबंधित है। देवी माता की पूजा संबंधित है कौन जी? सिंधु घाटी सभ्यता के साथ। देवी माता या मातृ देवी की पूजा सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है। पुरातात्विक साक्ष्यों से प्राप्त मातृ देवी की मूर्तियों से इस बात का ज्ञात होता है। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर यानी बंदरगाह कौन सा है? तो लोथल है। सिंधु घाटी की बंदरगाह कौन है? लोथल है। लोथल अहमदाबाद जो गुजरात में पड़ता है जिले में, अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी किनारे स्थित है। वर्ष 1955 तथा उन्नीस सौ बासठ के मध्य यहाँ एस आर राव के निर्देश में खुदाई की गई, जहाँ दो मील के घेरे में बसे हुए एक नगर के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यहीं की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि पक्की ईंटों का बना हुआ विशाल आकार का, यानी 214 मीटर गुने 36 मीटर का एक घेरा है, जिसे राव महोदय ने जहाज़ों की गोदी बताया है। इस प्रकार लोथल एक पतन नगर था। लोथल में दो भिन्न भिन्न टीले नहीं मिलते हैं। पूरी की पूरी बस्ती एक ही दीवार से घिरी थी। लोथल में पूरी की पूरी बस्ती एक ही दीवार से घिरी थी। लोथल नामक स्थान एक नियुक्त सभ्यताओं में से किसका जहाज़ महल घाटी था? तो ये है सिंधु घाटी की। तो इसको यहीं तक पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन तक इसको रहने देते हैं। फिर अगले वीडियो में इससे आगे क्वेश्चन देखते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।